हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपनी यूट्यूब चैनल prakash edutech में। गाइस AKTU के सभी छात्रों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना सामने निकल कर आई है। एक ऑफिशियल सर्कुलर है जो कि इंपॉर्टेंट होने वाला है सभी छात्रों के लिए। साथ ही सेमेस्टर परीक्षा को लेकर क्या कुछ अपडेट है, सारी चीज़ों को बारीकी से वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। और साथ ही आपको एक चीज़ और बता दूँ कि जो बैक वाले पेपर, जिन छात्रों ने बैक का एग्ज़ाम दिया है उनका रिजल्ट कब आएगा। तो टोटली जो ये वीडियो होने वाला है वो एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से और कहीं ना कहीं सर्कुलर के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो यार वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक चैनल पर नए हैं तो बिना देरी के चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन को हिट। इससे क्या होगा, नेक्स्ट टाइम मैं कोई भी AKTU रिलेटेड वीडियो अपलोड करूँगा आपको नोटिफिकेशन थ्रू पता चल जाएगा। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ से देख लेते हैं कि पहले क्या कुछ सर्कुलर आया है, क्या कि कुछ ऑफिशियल अपडेट है, उसके बाद सारी चीज़ों को एकदम बारीकी से आपको बताएंगे। तो देखिए गाइस, यहाँ से आप देख सकते हैं कि विषय जो है वो शैक्षिक सत्र 2020-21 में विश्वविद्यालय में अध्ययनरत छात्र छात्राओं के शुल्क के संबंध में। गाइस एग्ज़ाम फीस को लेकर या फिर कह सकते हैं नॉर्मल सा फीस को लेकर ये अपडेट है। तो यहाँ से देखकर आपको मैं बता दूं कि कृपया आप सभी को अवगत कराना है कि माननीय कुलाधिपति महोदया के निर्देशों के क्रम में कोविड नाइन्टीन महामारी के दृष्टिगत विश्वविद्यालय में अध्ययनरत छात्र छात्राओं से वार्षिक शुल्क दो किस्तों में लिए जाने का निर्देश प्राप्त हुआ है। तदनुसार अवगत होते हुए आवश्यक कार्रवाई कराया जाना सुनिश्चित करें। तो गाइस देखिए, महत्वपूर्ण वीडियो था AKTU के सभी छात्रों के लिए। देखिए यहाँ पे मैं बता दूं कि वाइस चांसलर जो हैं कुलपति साहब ने, उन्होंने क्या कहा है, उन्होंने कहा है कि सभी कॉलेज और इंस्टीट्यूट को यह निर्देश दिया जाता है कि वो छात्रों से एक बार में फ़ीस न लें। देखिए गाइस, एक बार में आपको फ़ीस नहीं मतलब देना है और न कॉलेज वाले ले सकते हैं, कम से कम दो बार में फ़ीस जो है उस चीज़ को लेना है। देखिए क्या एक्चुअली क्या हुआ है कि कोविड के कारण काफ़ी कुछ प्रॉब्लम हुई है और उस कारण जो इनकम का सोर्स होता है वो कम हुआ है, वो कहीं ना कहीं डैमेज हुआ है, डिस्टर्ब हुआ है। तो इस कारण जो छात्र हैं वो फीस नहीं दे पाएंगे गाइज़। और जो मैं आपको बता दूं कि देखिए, जो जिन छात्रों ने बैक का एग्ज़ाम दिया था उनका जो रिज़ल्ट है वो फर्स्ट ईयर का जब सेमेस्टर का रेगुलर का रिज़ल्ट आएगा तो उसी के साथ कैरी ओवर का भी रिज़ल्ट आएगा। देखिए अभी ऑफिशियली कोई नोटिस तो नहीं आया है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि एकदम ये ऑफिशियली आप मान के इसको चलिए कि जब फर्स्ट ईयर के सेमेस्टर का रेगुलर का रिज़ल्ट आएगा तो जिन भी छात्रों का बैक लगा था फर्स्ट ईयर या किसी भी मतलब ईयर में, तो उन्हीं के साथ मतलब उनका जो बैक का रिज़ल्ट है उस चीज़ को भी सॉर्ट आउट किया जाएगा। और देखिए गाइज़, एक जो और अपडेट है एग्ज़ाम को लेकर वो ये है कि देखिए 9 मार्च से एग्ज़ाम चालू हैं। AKTU के मैक्सिमम जो एग्ज़ाम हैं मैक्सिमम कोर्स के वो 9 मार्च से चालू हैं। और साथ ही यहाँ पे देखें कि प्रैक्टिकल को लेकर भी एक अपडेट आई है जो 20 से लेकर 27 मार्च के बीच में कराई जानी है। देखिए कई सारे जो पेपर्स हैं वो 20 मार्च के बाद हैं, मतलब 22 को हैं, 23 को हैं, 25 26 को हैं।
देखिए उसी बीच में आपको प्रैक्टिकल भी कराने का निर्देश दिया गया है, क्योंकि 27 के बाद होली का छुट्टी हो जाएगा। उसके बाद फिर मैं आपको बता दूं कि होली की छुट्टी के बाद 1 अप्रैल से नया सेशन चालू हो जाएगा। देखिए 1 अप्रैल से स्टार्ट होता है या फिर 15 अप्रैल से, आपको क्या लगता है कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। साथ ही आपको क्या लगता है कि जो फीस है वो दो बार में देना उचित है या नहीं, या फिर कुछ डिस्काउंट मतलब कंसेशन टाइप का होना चाहिए था। आप अपनी राय कमेंट में देना हमें बिल्कुल भी ना भूलिएगा। तो गाइज़ यही कुछ अपडेट था, बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट था, तो सोचा आपको क्यों ना वीडियो के माध्यम से बता दूं। तो गाइज़ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो यार लाइक कर दीजिए, इससे मोटिवेशन मिलता है आपके लिए और भी ढेर सारी वीडियोस बनाने के लिए। और अभी तक भाई के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बिना देरी के चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन को हिट इससे क्या होगा नेक्स्ट टाइम मैं कोई भी ए के टी यू रिलेटेड या फिर UP scholarship related video upload करूँगा, आपको नोटिफिकेशन थ्रू पता चल जाएगा। गाइज अगर अभी तक आपने हमारे चैनल पर विजिट करके यूपी स्कॉलरशिप का कोई भी वीडियो नहीं देखा है तो फ़ौरन देख लीजिए, बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट उन सारी वीडियोज़ में रहने वाले हैं और रहते हैं। तो गाइज जय हिंद, वंदे मातरम।